चलिए आज के इफ्तार के लिए बनाते हैं मेरा most favourite dish that is red sauce pasta. तो पहले हमने एक कढ़ाई में डाल लिया है तेल, उसके बाद हम डालेंगे बटर और टमाटर और प्याज को अच्छे से सौते कर लेंगे। जब वो हल्के से ब्राउनिश हो जाए तभी हम इसमें मिर्ची, नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर हम इसमें डाल देंगे बॉइल्ड pasta.
और नेक्स्ट।
Pasta डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे the star of the dish. अब रेड सॉस pasta बना रहे हैं तो स्टार ऑफ द डिश तो रेड सॉस ही है और नेक्स्ट हम इसमें डाल देंगे two spoons of red sauce. अगर आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस रेड सॉस डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे एंड ऑप्शनल ये है कि आप इसमें केचप भी ऐड कर सकते हैं। एंड फाइनली दो और इंग्रेडिएंट्स के डालने के बाद हमारा डिलीशियस pasta बनके तैयार हो जाएगा और वो है चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो। बस लास्ट में इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे and serve it with some raw onions on the side and enjoy your iftar. Do like, share and subscribe.